डर तो मुझे भी लगा फासला देखकर, डर तो मुझे भी लगा फासला देखकर, पर मैं आगे बढ़ता गया रास्ता देखकर। मेरी मंजिल यूँ मेरे करीब आती गई मेरा हौसला देखकर। नमस्कार साथियों, मैं rajkumar आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने परिवार PVR Study में। उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे और आपकी क्लास बढ़िया चल रही है। किसी को कुछ भी कहना है, कोई डाउट है तो निसंकोच पहले कमेंट कर दें, उसके बाद हम क्लास में आगे बढ़ते हैं। अगर आपको math नहीं आती है तो आपको कुछ सोचने की जरूरत नहीं है, अगले 10 मिनट हमें दीजिए, आपको यकीन हो जाएगा कि आज से आपको math आने लगेगी। PVR Study Allahabad channel पर आज 19 अगस्त 2022 के दिन 4,02,000 बच्चे जुड़े हैं, इसी विश्वास के साथ कि उन्हें यहाँ से math आएगी और उन्होंने देखा, लोगों को जोड़ा। मैंने एक भी रुपए का कोई एडवर्टाइजमेंट नहीं दिया है, सब लाखों बच्चे अपने आप जुड़े हैं एक दूसरे को शेयर करके। आज आपका ये क्लास नंबर है आ, चार नंबर है, है ना, लाइव नंबर फोर है, इसमें फाइव पड़ा होगा, कल क्लास थी नहीं तो उसे बाद में अपडेट होगा। इस बैच का नाम है आज़ादी महोत्सव। इसके बारे में हम ज़्यादा बात करें और जो हमारे हजारों बच्चे जुड़े हैं उनका नाम बोलेंगे, लेकिन थोड़ा सा वेट। आप मुझे ये बताओ, अगर मैं इसको ए बोलूं, इसको बी, हम्म मैंने कहा कि मेरे भाई ये फाइव अपान सेवन है और ये थ्री अपान टू है, तो इन दोनों में कौन बड़ा? ईमानदारी से बताओ। अगर ये बड़ा है तो आप बी लिख के कमेंट करेंगे और ये बड़ा है तो आप ए लिख के कमेंट करेंगे। मैं सबका कमेंट देख रहा हूं, ईमानदारी से बता दीजिए। कहते हैं ना, जान लगा दो या जाने दो, बिल्कुल सही सुना आपने, जान लगा दो या जाने दो, तो लगा दीजिए, जाने मत दीजिए। ये आजादी महोत्सव का बैच है जो 15 अगस्त से शुरू हुआ है। हाँ, आप लोग इसमें ट्राई करेंगे। सबसे पहले अगर मैं आंसर की बात करूं, अगर कोई बताया है तो उनका नाम है विशाल गुप्ता। विशाल गुप्ता के बाद एस फॉर you Bhojpuri और मिनी वाइटी और अतुल तोमर। बहुत अच्छे, वेरी गुड, शाबाश।
वासिद मोहम्मद जी, तबीयत बिल्कुल ठीक हो गई। जहाँ <clears throat> कहते हैं कि दवा काम नहीं आती, वहाँ दुआ काम आती है। तो लाखों छात्रों की दुआएं जब मिलने लगी तो फिर तबीयत क्या, यमराज भी एक बार सोचेंगे ना। <clears throat> तो तबीयत तो गड़बड़ थी फिलहाल काफ़ी कुछ, लेकिन बहुत ज़्यादा तो एक ही दिन के लिए रहती है। वो भी मेरी वजह से हुई थी, <clears throat> मुझे भी पता है क्यों हुई थी। चलिए, तो आज हम लोग क्या पढ़ेंगे, पहले बात करते हैं कि पीछे की जो तीन क्लास हुई है उसमें क्या पढ़ा आपने। ये सब मैं डिटेल में बताऊंगा अभी कैसे कौन बड़ा है। देखिए, इसको जानने का सिंपल तरीका मैं आपको थोड़ा सा बता दूं। ये तीन बटा सात है, ये पाँच बटा सात, इनको बगल बगल में लिखिए, इनका क्रॉस मल्टीपल करिए ऐसे, तीन सत्ते इक्कीस, इनका तीन पचे सॉरी सात पचे पैंतीस। तो जिधर की गिनती बड़ी आ रही वो बड़ा है, यानी ये बड़ा है। इनको आप दशमलव में बदलेंगे तो सात सत्ता उनचास, हाँ, जीरो पॉइंट सेवन समथिंग आएगा। इसको दशमलव में बदलेंगे तो जीरो पॉइंट फोर समथिंग आएगा, यानी ये बड़ा लग रहा है क्योंकि सत्तर पैसा है, चालीस पैसा है। ठीक है। आ, दासी बॉय, भाई तुम देसी बॉय लिख लो तब भी अच्छा है, दासी बॉय का लिखे हो। हाँ, क्लास को खूब शेयर कर दीजिए ईमानदारी से। मैंने बताया है आपसे, रिक्वेस्ट किया बार बार कि ये क्लास अगर आप चाहते हो रेगुलर यूट्यूब पर चलती रहे तो लाइव में हंड्रेड प्लस आप लोग हर दिन जोड़ें, हंड्रेड प्लस। अगर इससे कम जाते हैं तो फिर ये सिर्फ एक डेमो क्लास साबित होगी। इसको रेगुलर पढ़ने के लिए फिर आपको PVR study ऐप Download करना होगा और उसी में आप पूरा देख पाएंगे। तो अगर आप चाहते हैं यूट्यूब पे चलती रहे तो इसे खूब शेयर करें, हंड्रेड प्लस लाइव लेके आए। पिछली क्लासों में आपने जोड़ना, घटाना, गुणा और भाग सीखा था, बोलिए हाँ, यस। तो जोड़ना, घटाना, गुणा और भाग, उसमें मैंने आपको जो भी बेसिक पॉइंट बताए थे उसमें और डिटेल से भी बताया जा सकता है। <clears throat> और डिटेल से बताएंगे। आप PVR study ऐप Download करिए वहां पर, या फिर हमारे साथ बने रहेंगे तो चार पांच दिन बाद हम उसको कुछ विस्तार से भी बता देंगे। <clears throat> ठीक है, आइए आज हम जो पढ़ेंगे वो है टॉपिक भिन्न यानी फ्रैक्शन। देखिए, अब तक आपने नॉर्मली जोड़, घटाना, गुणा, भाग सीख लिया है।
अब आवाज आ गई ना? तो कहाँ तक आपने सुना था? मैं फिर से बोल देता हूँ, टेंशन मत लीजिएगा। आप लोग इस सवाल का जवाब दीजिए जो मैंने दिया है, मैं जो बोला हूँ उसे फिर से बोल दे रहा हूँ। देखिए बैटरी डिस्चार्ज हो जाती बीच में, कोई दिक्कत नहीं है। आवाज आ गई तो एक बार यस बोलें, वॉइस आ रही तो एक बार यस बोले, मैं इन बैटरी को चार्ज में लगा देता हूं तब तक, नहीं तो ये फिर अगले आ, क्लास के लिए झंझट हो जाएंगी। ठीक है, बोलिए फटाफट, आ रही ना आवाज? यस, एनी प्रॉब्लम? नहीं, ठीक है। तो मैंने कुछ बताया नहीं था इन बीच जब आवाज नहीं आ रही थी, मैंने ये बोला था कि अब तक आपने जोड़ घटाना गुणा भाग सीखा था, ठीक है। क्या सीखा था? जोड़ घटाना गुणा और भाग, ये मैं आपको पीछे की क्लास में बता चुका हूं। हाँ, पीछे अगर मैं बात करूं भिन्न पढ़ाने के पहले तो एक प्रकार का फ्रैक्शन आपको पढ़ाना था, शांत और अशांत दशमलव, है ना, ये पढ़ाना था। तो वो मैं आपको थोड़ा डिटेल में अभी बता देता हूं फिलहाल के लिए। अभी इसको देखिए, जिनको कोई इंक्वायरी है ऊपर नंबर है उस पर संपर्क करेंगे। इनमें दोनों में मैंने पूछा कौन बड़ा है, इसको मैं बताऊंगा। मैं अभी भिन्न वाला चैप्टर शुरू कर रहा हूं, उसको बताऊंगा। देखिए इसका एक सिंपल तरीका है जानने का, आप ऐसे क्रॉस मल्टीपल करो, पांच सते, ऐसे इधर से ऊपर से पहले करते हैं, तीन दूना छः, इसका इधर पांच सते पैंतीस। तो जो बड़ा है, जो गिनती ज्यादा मिली वो बड़ा है। भाई इधर की गिनती ज्यादा मिली मतलब ये बड़ा है। कैसे? सिंपल में अगर इसे डेसिमल में चेंज करोगे 3.5 आएगा, इसको डेसिमल में चेंज करोगे आप तो 0.6 आएगा। यानी ये 60 पैसा है, ये साढ़े तीन रुपया है। 60 पैसा साढ़े तीन रुपया उसके बाप के बाप के बराबर बड़ा है, समझ रहे हो ना, कई गुना ज्यादा बड़ा है। तो ये जो है इससे बहुत ज्यादा बड़ा है।
जो क्लास निकल गया वो मिलेगा बेटा, मिलेगा बाबू मेरे भैया मिलेगा, वो चैनल पे पड़ा है, आप जा करके देख लीजिए। PVR study Allahabad channel पर इसके पीछे की जो क्लास है वो सब पड़ी हुई है, जाके देखिए। तीन ही क्लास है, चार नहीं है, कल नहीं पढ़ाया गया था, ये चौथी क्लास है। ठीक है, तो हम बात करेंगे मुख्य रूप से जो भाग हम आपको बता रहे थे, थोड़ा सा उसमें डेमो दिखाएंगे, पीछे चलेंगे। जैसे मैंने आपको ये तरह का भाग दिया था, आ, जैसे आप ये देखोगे, ये दिया था ना, ये दिया था, इस तरह का भाग मैं आपको दिया था, बताओ, हाँ दिया था ना। तो इसको आप लोग कर लेते थे, ये हल हो जाती थी या नहीं होती थी, शेष आता था या जीरो आता था, कुछ होता था ना। लेकिन ऐसे भी भाग होती हैं, ऐसी भी आपको स्थितियां मिलती हैं जब आ, ये पांच का भाग अगर दो में किया जाए, यानी कहने का मतलब कि ऊंट के ऊपर तो लोग बैठ के घूमे हैं, हा? ऐसे बोले कि ऊंट के ऊपर तो बंदर बैठ सकता है, लेकिन जब बंदर के ऊपर ऊंट बैठ जाए तो क्या होगा? समझ रहे हो? ऊंट के ऊपर मतलब कैमल के ऊपर मंकी तो बैठ सकता है, लेकिन मंकी के ऊपर अगर कैमल बैठ जाए तो क्या होगा? तो यहाँ पे कुछ ऐसा ही होगा। इसमें देखिए, इसको ऊंट मानिए, ये बड़ा है, इससे इसमें भाग जा सकती है, नॉर्मल है। लेकिन ये छोटा है, इससे इसमें भाग जाना थोड़ा सा अलग हो जाता है। ठीक है, अब देखिए सुनिए कैसे करेंगे, बताता हूं। इसमें दशमलव में ले जाते हैं, दशमलव प्रसार होता है। इसमें दो तरह के दशमलव प्रसार होते हैं, सुनिएगा। एक होता है शांत दशमलव प्रसार, एक होता है अशांत दशमलव प्रसार। जैसे अगर इसको आप गौर करिएगा, और इनको मैं मिटा के इन्हीं टाइप का एक दूसरा और भी देता हूं, ठीक है। आ, जैसे दो और ये तीन, समझिएगा दोनों में क्या बताने वाला हूं मैं, ईमानदारी से समझिएगा। देखिए इसमें भाग जाएगा कितनी बार, जीरो बार जाएगा। आप कहोगे अगर वन बार ले जाओ तो क्या मुसीबत है, देखो ये घटेगा नहीं इसमें से, क्यों नहीं घटेगा ना? आप अगर इनको सब्ट्रैक्ट करोगे होगा नहीं, फिर आप एक काम करोगे, वन बार नहीं ले जाओगे तो कितनी बार ले जाओगे, जीरो बार, तो फाइव जीरो जीरो, क्यों सही जा रहा है क्या ये? फाइव जीरो यहाँ जीरो आएगा, घटाओगे दो आएगा। अब कितनी बार जाएगा बताओ भाई, सिंपल सा है। अगर आप अब इसमें भाग ले जाओगे तो क्या होगा, फिर जीरो बार ले जाओगे, कोई मतलब नहीं निकलने वाला। एक बार बेवकूफ बनना सिंपल सी बात है, बार बार बेवकूफ बनना सिंपल नहीं है। तो हम क्या करेंगे, अब वन बार ले जाएंगे, नहीं जाएगा। अब दशमलव बढ़ा के जीरो उतारेंगे यहाँ पर, तो पांच चौक बीस, कितना आ गया? कट गया ना ये, शेषफल जीरो आ गया ना यहाँ पे। हम्म, इस प्रकार की जो डिवीजन होती है मेरे भाई, जिसे two upon five equal zero point four लिख सकते हो आप, इन्हें टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन कहते हैं। क्या कहते हैं? टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन कहते हैं, या फिर शांत दशमलव प्रसार कहा जाता है। क्या कहते हैं? शांत दशमलव प्रसार। ठीक है, और आगे समझिएगा, देखिएगा मगर प्यार से, मुझे नहीं क्लास को। इसको कैसे करेंगे? इसमें भी जीरो बार जाएगा, घटाएंगे तो दो आएगा। अब समझिएगा, मैं एक मिनट में सब क्लियर कर रहा हूं, आप देखिएगा प्यार से। अब फिर से अब वन बार नहीं जाएगा, दशमलव बढ़ा के जीरो उतारोगे। तीन छंग अठारह, घटाने पर आया दो, एक बार दशमलव बढ़ा तो क्या होगा? फिर यहां पर हम जीरो उतारेंगे, क्यों भैया क्या हुआ है, गड़बड़ हुआ का? पहले मैं जीरो बार ले गया, ठीक है, फिर मैं दशमलव बढ़ाया, जीरो उतारा और छह बार ले गया। एक बार दशमलव बढ़ा दिया तो आप बार बार जीरो उतार सकते हो। तो अब हम दोबारा फिर जीरो उतार लेंगे मुफ्त का। हम्म, तो तीन छंग अठारह, फिर वैसे आ रहा है, फिर जीरो उतार लीजिए, फिर छह बार ले जाइए। आप देखे हो गांव में या शहर में देखो, कोई एक जानवर पकड़ लो आप, कुत्ता ले लो एग्जाम्पल के लिए, या कोई मंकी ले लो, उसे आप एक बार रोटी दिखाओ आपके पास आएगा, फिर आप उसे एक डंडा मारो, फिर रोटी दिखाओ, फिर आएगा, फिर एक डंडा मारो, उसके बाद आपको बहुत गाली देगा, वो दोबारा नहीं आएगा आपके पास, चाहे वो भले कोई जानवर हो। समझ रहे हो ना? तो वैसे यहाँ पे क्या है, हम एक बार दशमलव बढ़ा के जीरो उतारे, फिर दो बार ले गए, फिर दशमलव मतलब <clears throat> एक बार बढ़ाया था, फिर जीरो उतारा, फिर छह बार ले गया, फिर ले गया, लेकिन जब कुछ हो ही नहीं रहा तो कितनी बार जाएंगे इसके पीछे? समझ रहे हो ना? ये ट्राई करके देखना, जो लोग गांव में होंगे या शहर में भी आवारा कुत्ते टहलते हैं, उनको कुछ खिलाना और फिर बुलाना, आएंगे वो एक बार, और दोबारा फिर बुलाना, फिर मार के भगाना, फिर बुलाना, फिर मारना, वो नहीं आएंगे वैसे। लेकिन करना मत ऐसा, जानवरों के साथ ऐसा नहीं करना चाहिए, मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ। हम्म, तो यहाँ पे सोल्यूशन क्या निकलेगा, देखिए यहाँ पर सोल्यूशन ये निकलेगा कि इनको आप चाहे जितनी बार ले जाओ ऐसे, ए भाई यहाँ पे लिख लो यार दो, ये कभी कटेगा नहीं, ठीक है। श्वेता सिंह समझ में आ रहा है? Bad boy, MD Arif, Satish, सबको आ रहा है ना? यहां पे ये निकल रहा फाइनल में कि जो भैया हो ये टू अपान क्या हुआ है, ये जो टू अपान थ्री है ये कभी भी कंप्लीटली डिवाइड नहीं हो रहा है। तो इस तरह की जो फ्रैक्शन होती है इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं, या फिर इसे हम जीरो पॉइंट सिक्स और सिक्स के ऊपर बार ऐसे भी लिख सकते हैं। हम्म, शॉर्टकट में लिखने के लिए ऐसे लिख देते हैं, समझ रहे हो? या फिर कहीं कहीं जरूरत के अकॉर्डिंग अगर कहीं आपको मिलता है तो जीरो पॉइंट सिक्स सेवन भी लिखा जा सकता है, सिचुएशन के अकॉर्डिंग। आगे डिटेल मैथ पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा, ठीक है। लेकिन इसको लिखोगे तो इसमें आपको कुछ सोचना समझना नहीं, ऐसा लिख सकते हो। इसको लिखने के लिए थोड़ा कंडीशन देखनी होती है। किसी को कोई डाउट है तो बताएं, नहीं ना? आप लोग क्लास को शेयर नहीं कर रहे हैं। मैं लाइव वॉचिंग देख रहा हूं, अभी जो चाहिए हंड्रेड उतना हो नहीं रहा है। क्यों, क्या चाहते हो आप लोग, क्या चाहते हो आप लोग भाई? मैं देखता हूं अधिकतर बच्चे अपने स्टेटस में क्लास का लिंक नहीं लगाते हैं, नहीं लगाते हैं। हम्म? प्यार मोहब्बत वाला नगमा लगाएंगे, गाना लगाएंगे, चली गई छोड़ के, दिल तोड़ दिया उसने मेरा, ये सब लगाएंगे। मैं देखता हूँ स्टेटस, ऐसा नहीं है, कभी कभी चोरी चुपके मैं लोगों का स्टेटस देखता हूँ, लेकिन किसी भी स्टूडेंट को ये नहीं देखता हूँ कि वो किसी टीचर की वीडियो का लिंक लगाया हो कि इसको पढ़ लीजिए, नहीं। रात रात में ऑनलाइन रहेंगे, दो बजे देखो तो बहुत से बच्चे ऑनलाइन रहेंगे, तीन बजे रात में भी रहेंगे, बारह बजे भी रहेंगे। मैं नहीं कहता हूँ काहे को हो रहा हो ऑनलाइन तो, लेकिन कम से कम जो आपको पढ़ाता है उसका भी तो थोड़ा सपोर्ट किया करिए ना। कोई भी हो, मैं अपने आप को ही नहीं बोल रहा हूं, किसी भी टीचर का। ये आप लोग गंदा देखना चाहते हो इसलिए यूट्यूब पे या किसी सोशल मीडिया फॉर्म प्लेटफॉर्म पे देखो, गंदी चीजें वायरल होती हैं और फिर आप कहते हो कि हम बेरोजगार घूम रहे हैं। तुम चाहते जो हो वही तो मिल रहा है ना। जो अच्छा करेगा उसको सपोर्ट नहीं करोगे, जो गड़बड़ करेगा उसके पीछे लग जाओगे, तो फिर ठीक है, हो गया ये, समझ गए। तो इस तरह की फ्रैक्शन को बोलते हैं नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन, अशांत दशमलव प्रसार, ठीक है। इसमें एक और होता है नॉन टर्मिनेटिंग रिक्वायरिंग, जिसे हिंदी में मुझे बहुत क्लियर नहीं है, ठीक है। Non terminating recurring and non terminating, जब आप क्लास नाइन में पढ़ोगे तो इसको डिटेल में बताया जाएगा। अभी मैं स्टार्ट कर रहा हूं तो इसमें और ज्यादा डिटेल में अभी नहीं जाएंगे, ठीक है। अभी मैं आपको इसको सिर्फ अशांत दशमलव प्रसार बता दे रहा हूं, बस इतना ही जान लीजिए कि जो दशमलव में जाने के बाद भी कट जाएगा शांत दशमलव प्रसार या टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन बोला जाएगा। जो ऐसी सिचुएशन में आएगा नॉन टर्मिनेटिंग बोला जाएगा, ठीक है। आप सभी छात्रों से एक रिक्वेस्ट है कि इस क्लास के लिंक को अपने व्हाट्सएप स्टेटस में जरूर लगाना सभी, और कैप्शन में लिखना कि मैथ सीखें बिल्कुल जीरो से। सभी करेंगे ना? जो जो करेंगे एक बार हाँ बोलिए फटाफट, और जो नहीं करेंगे वो ना बोलें। ईमानदारी से आप बोल सकते हो, कोई बात नहीं, स्वतंत्र देश में स्वतंत्र हो आप। चलो तो आगे बढ़े अब हम लोग। आज पढ़ना है फ्रैक्शन यानी भिन्न। अब हम ये जोड़ घटाना गुणा भाग से थोड़ा ऊपर चलेंगे, ठीक है। ये आपकी चौथी क्लास है, चौथी क्लास है। बोर्ड मास रूल भी पढ़ाएंगे। बहुत अच्छे, वेरी गुड। मैं देख रहा हूं सभी को ईमानदारी से। हाँ, कुछ लोगों को शर्म लगती है क्योंकि ये बच्चे कम बच्चे वाले ज्यादा होते हैं, तो सोचते हैं इतना छोटा मैं अगर स्टेटस में लगा दिया कहीं, वो लोग मेरे देखेंगे तो कहेंगे अरे ये इतना छोटा सीख रहा है। इसी वजह से आप लोग इसको पेमेंट करके पढ़ते हैं। यहाँ पे शर्म लगती शेयर करने में ना, यही एक वजह है। कोई बात नहीं, चलिए मैं यूट्यूब पे फ्री पढ़ाऊंगा, मेरी पूरी कोशिश है, ठीक है। आगे बढ़े, अब आज पढ़ेंगे भिन्न। भिन्न क्या होती है? देखिए, जैसे मैंने कहा कि ये क्या है, एक क्या बोलें इसे, टोमेटो बोलें या अमरूद बोलें, कुछ भी मान लीजिए। हम्म, चलिए मान लीजिए ये एक अमरूद है, इंग्लिश में इसे गुआवा ऐसे कुछ बोलते हैं ना, ऐसे है मान लीजिए, ऐसे बना, ऐसा ही बना है ना ये, हम्म सही जा रहा है। चलिए जो भी है ये कुछ भी मान लीजिए आप। अब इसको कई लोगों में बांटना है, समझना ध्यान से। देखिए मान लीजिए कि मैंने इसको ऐसे पार्ट में डिवाइड किया, यहां पे समझना, ठीक है। कितने पार्ट में बांटा? तीन पार्ट में, ठीक है। इनके नाम मैंने दे दिए ए, बी और सी। अगर मैं कहूं कि इस अमरूद के जो तीन हिस्से लगे हैं, ठीक है, कितने हिस्से लगे हैं? तीन हिस्से। उसमें बी को जो हिस्सा मिला है, बी को, वो भिन्न के रूप में आप कैसे लिखोगे बताइए, जवाब दीजिए। उसे आप फ्रैक्शन के फॉर्म में कैसे लिखोगे? कितना? एक बटा दो, तीन बटा दो, पांच बटा दो, किस तरह से लिखोगे? ईमानदारी से बताइए। देखिए मैं बताता हूं, मैं आपको पढ़ा रहा हूं भिन्न क्या है, इसीलिए मैं इसको बनाया हूं। ऋतिक प्रजापति, शेख ताहिर, बहुत अच्छे, पूनम यादव, आंसू, अतुल तोमर। देखो भैया समझो, यहां पर टोटल हमें यह देखना है कि कितने पार्ट में इसको बांटा गया है, कितने हिस्से यहां पर किए गए हैं। तो आप देखिए एक दो तीन, टोटल कितना है? तीन हिस्सा है ना, तो आप नीचे तीन लिखोगे, ठीक है। उसके बाद अब इस तीन में से अगर हम ए वाले को बात करें तो कितना हिस्सा मिल रहा है इसे? ए वाले को यहाँ पर जो मिल रहा है वो एक हिस्सा मिल रहा है। कितना? वन। तो आप इसे वन अपान थ्री लिखोगे। ठीक है? कितना? वन अपान थ्री। कोई डाउट? नहीं। यानी जो ए को हिस्सा मिलेगा इसमें से वन अपान थ्री मिलेगा। अच्छा बी को कितना हिस्सा मिलेगा? भैया बी को भी तो वैसे है ना, इसको भी फिर वन अपान थ्री। सी को कितना मिलेगा? अगर टोटल में देखो तो सी को भी वन अपान थ्री मिलेगा। तो आप कहोगे फिर ये कहीं ज़्यादा तो नहीं हो जा रहा है? नहीं, ये ज़्यादा नहीं हो जा रहा। काहे को? आप इन तीनों को जोड़ दीजिए तो एक आना चाहिए। बोलो आएगा कि नहीं? ईमानदारी से जोड़ो, सबका हर बराबर है, अंश जुड़ जाएगा। तीन बटा तीन काटोगे तो एक आएगा। अमरूद एक ही तो था ना? अश्वनी कुमार आ रहा समझ में? हाँ? सबको समझ में आया? यहाँ से क्या सीखा आपने? भिन्न क्या है? व्हाट इज़ फ्रैक्शन किसी भी वस्तु या संख्या के किसी एक निश्चित भाग को बताने वाली संख्या को भिन्न कहते हैं। यह हमारी बनाई हुई परिभाषा है। समझ पाए? किसी भी संख्या, ओ सॉरी, किसी भी वस्तु, कैसे ये चल रहा है? क्या समझा आपने? किसी भी वस्तु या संख्या के किसी एक निश्चित भाग को प्रदर्शित करने वाली संख्या को भिन्न कहते हैं। मतलब ये कि एक वस्तु थी, एक अमरूद मैंने बताया था, इस अमरूद के इतने पार्ट को ये भिन्न दर्शा रही है। कौन? वन अपान थ्री। इतने भाग को वन अपान थ्री जो भिन्न है वो दर्शा रही है कि इस अमरूद का वन अपान थ्री पार्ट ये है, क्योंकि इसको तीन भाग में बांटा जा रहा है। यहाँ पे चिन्ह भी लगा दिया गया, कैसे कैसे इसको काटेंगे। समझ में आया रणबीर कुमार? मैं इसमें आपको ये नहीं सिखा रहा हूँ कि अभी भिन्न कैसे पढ़ेंगे, क्या करेंगे। मैं आपको ये सिखा रहा हूँ भिन्न है क्या। जैसे आपको निबंध लिखना है गाय के ऊपर, काऊ के ऊपर, हाँ, तो पहले आपको ये जानना होगा कि काऊ माता है क्या, होती कैसे, लगती कैसे, दिखती कैसे। बाद में आप उनको बताओगे ना कि हमें दूध देती हैं, हम उनको चारा खिलाते हैं, आशीर्वाद भी देती हैं, वो सारी चीजें बाद में बताओगे ना। हम्म, तो वैसे भिन्न के बारे में ये सिंपल सी बात थी कि भिन्न क्या है। सभी समझ गए तो एक बार बोले हाँ, यस, समझ गए। इसके बाद अब हम भिन्न जब शुरू किए हैं तो भिन्न का जोड़ना घटाना सीखेंगे, ठीक है।
हाँ ओके। अब भिन्न में कई तरह के मतलब आपको फ्रैक्शन मिलेंगे। जैसे पहले इनके अगर हम प्रकार की बात करें तो पहले प्रकार की बात सही नहीं रहेगा। पहले हम एक काम करते हैं, पहले हम इनका जोड़ना घटाना आपको सिखाएंगे, ठीक है। देखिए भिन्न का जोड़ना जब हर बराबर हो, जैसे तीन बटा सात धन पांच बटा सात, इस तरह की फ्रैक्शन को जब जोड़ा जाता है तो क्या होता है, समझना यहाँ पे थोड़ा सा। इसमें पहले थोड़ा सा ये देखिएगा, जैसे नौ बटा यहाँ सात लिखा है मान लीजिए, तो जो नंबर ऊपर होता है इसको अंश बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अंश बोलते हैं। नीचे वाली गिनती को हर बोलते हैं, जिसे डेनोमिनेटर ऐसे कुछ बोलते हैं, इसे नुमरेटर। इसका अंग्रेजी आप लोग सर्च कर लीजिएगा, हो सकता है स्पेलिंग में थोड़ा मिस्टेक हो, लेकिन हिंदी सही है। तो जो गिनती ऊपर होती है उसे अंश या नुमरेटर, नीचे वाली को हर या डेनोमिनेटर बोला जाता है, ठीक है। अब क्या करेंगे समझना, अगर इनके हर बराबर हैं, अगर इनके हर बराबर हैं तो इनमें अंश अंश को जोड़ लिया जाता है। जैसे पांच में तीन जोड़ेंगे आठ, ठीक है। नीचे का नंबर वैसे सिंपल में लिख देते हैं, ये तरीका होता है, इसमें कुछ करना नहीं होता है। कोई डाउट किसी को नहीं ना? ठीक है। इसमें और कुछ नहीं करना है, आपको ऊपर ऊपर का नंबर सिंपल में जोड़ लेना है। जैसे दूसरा, अगर मैं आपको यहां पर दिखाऊं, मान लीजिए कि तीन बटा पांच धन नौ बटा पांच, इसका कितना आएगा? निजामुद्दीन जी बताइए। एसी गेमर, इंस्टा गेमिंग, भाई बहुत बहुत गेमर लोग आए हैं, हम्म, पूरी टीम आ गई है। जवाब दीजिए, ईमानदारी से बताओ कितना आएगा। आप सभी साथियों से अनुरोध है कि सेशन को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। संख्या आप लोग नहीं जोड़ते इसलिए क्लास छोटी होती है। इस क्लास को डिटेल में और बड़ी क्लास देखने के लिए आप PVR study ऐप जरूर Download करें और जाके इनरोल करें। अगर आप ऐप में इनरोल करते हैं तो आप इसे तीन घंटे तक भी देख सकते हैं, ठीक है। आधे घंटे से तीन घंटे तक की क्लास आप कर सकते हैं ऐप के अंदर, मतलब आप तीस दिन में भी पूरा बेसिक सीख सकते हैं, ठीक है।
चलिए, इसका कोई अगर आंसर दिया है तो अश्वनी कुमार जी ने बताया है, ऋतिक प्रजापति। ठीक है, इसमें नाइन और थ्री ऐड करेंगे ट्वेल्व आएगा, नीचे ये नंबर वैसे रहेगा, ये आंसर हो जाएगा। ये तब होता है जब इनके हर बराबर हो, नीचे की नंबर जो है गिनती जो है सेम हो, इसमें कोई प्रकार का बदलाव ना मतलब हो, अलग अलग ना हो। ये एक से दो से अधिक भी हो सकते हैं, जैसे मान लीजिए thirteen upon five, nineteen upon five या वन अपान फाइव भी हो सकता है। यहाँ पर देखिए दो दो पद थे, दो पद वाली भिन्न थी, यहाँ पे तीन हो गए, यहाँ पे ऐसे ही होगा, सिंपल है। ठीक है, जैसे अगर मान लीजिए या और भी ज्यादा हो सकता है, इनको भी वैसे ही करेंगे। सिंपल सी बात है, आपको यह समझना है कि सिर्फ और सिर्फ इसमें ऊपर की गिनती को जोड़ देना, नीचे वैसे लिख देना है। समझ में आया सबको? तो लिख लीजिए जल्दी से। आप लोगों की संख्या आज जो मिनिमम हंड्रेड होनी चाहिए थी वो नहीं हुई, इसलिए यह क्लास थोड़ी छोटी।